नहीं, जल्दी जी।
बोल रहे हैं ये गलत बात है सर कि कांग्रेस सपोर्ट कर दिया तो जो कांग्रेस कहेगी वही Arvind Kejriwal, वो एक सीएम है और अपने दिमाग से जो काम कर रहे हैं वो अच्छा कर रहे हैं। Binny जी जो विरोध कर रहे हैं वो गलत कर रहे हैं। अगर इस तरह का विरोध अगर विधानसभा चुनाव में, अगर चुनाव के प्रचार में ये करते तो चुनाव नहीं जीतते।
आप क्या कहेंगे
सर? मेरा भी वही कहना है कि अगर इनको पहले से ही अगर उनसे मतलब ये चीज इनको मालूम थी जो चीज अभी बता रहे हैं, अगर ये चीज पहले बताते तो शायद ये इलेक्शन भी उनका टिकट वहां से नहीं मिलता।
कौन सी चीज बताइए, कौन सी चीज मालूम थी?
Binny साहब?
स्पष्ट कीजिए ना, कौन सी चीज मालूम थी?
हाँ,
जो चीजें सर आप बता रहे हो, जो अभी कच्चा चिट्ठा जो आपने अभी खोला।
कौन सी चीज बताइए, नाम बताइए ना, आपको समझ में आ रहा है जिससे आपने क्वेश्चन किया, बताइए ना कौन सी चीज है वो।
अच्छा चलिए आप बताइए।
चीज मैं आपको जवाब देता हूँ, क्या चीज आप कह रहे हैं ना कि जी
नहीं, जवाब नहीं आपका, सीधे सवाल पूछे भाई साहब, उनका जवाब मत दीजिए, वो जवाब देने के लिए सक्षम है।
जी जी आप कहते हैं कि अब टू आज जो छूट थी बिल की, आपको पहले पता था मैनिफेस्टो उसमें क्या अंतर है, तो आपको बताना चाहिए था जनता को पहले, आपने क्यों नहीं बताया उस चीज को?
इसके लिए तो यही झूठ है।
मैं आपको बता दूं, मैं आपको बता दूं कि ये सवाल जब हमने चुनाव लड़ा, जब कहीं नहीं था कि हम बिजली में 50% डिस्काउंट नहीं देंगे, 400 यूनिट की बात कहीं आई नहीं।
जी एक सेकंड, जी जी
मैनिफेस्टो में कहीं लिखा है 400 यूनिट पर हम डिस्काउंट देंगे? सीधा लिखा कि 50% बिजली के दाम कम किए जाएंगे, जो 1 लाख बिल है वो 50,000, जो 1,000 है वो 500 रुपए। ये कहीं नहीं था। ये सरकार बनने के बाद इनकी पॉलिसीज में चेंज आया।
जी, आप कुछ कह रहे थे, बताइए साहब। हाँ, अब आइए अपने मुद्दे पर।
मेरा सवाल यह है कि इन्होंने कहा कि विधानसभा के टिकट पहले फिक्स थे और लोकसभा के भी टिकट फिक्स हो चुके हैं।
इन्होंने तो अपना ही एग्जाम्पल दे दिया।
ठीक है, मैं बताता हूं, स्क्रीनिंग कमेटी में ये खुद उस समय मेंबर थे, सारे टिकट इनके सामने ही थे, जो भी इंटरव्यू होते ये सब कर रहे थे, तब इन्होंने इस बात की चर्चा क्यों नहीं की थी?
जी
अरे
Binny साहब,
मैंने तो पहले दिन कहा कि जब टिकट बटे और Arvind Kejriwal ने मुझे अपने घर बुलाकर खुद कहा है कि भाई आपको लक्ष्मीनगर से चुनाव लड़ना है। मैंने कहा अरविंद भाई मेरा कोई बेस नहीं है, मैं जीरो बेस से वहां चुनाव लड़ूंगा, किसी और अच्छे आदमी को आप लड़ा लीजिए। और उसके बाद में जब वॉलंटियर्स ने विरोध किया तो मैंने कहा कि भाई वॉलंटियर्स का विरोध है और मैं किसी के अधिकार का कहीं ना कहीं हनन करूंगा, तो आपसे मेरा अनुरोध है कि आप जो अच्छे काबिल लोग हैं उनको लड़ाइए। और उसके बाद स्क्रीनिंग कमेटी में आपको क्या पता है, क्योंकि स्क्रीनिंग कमेटी के अंदर की चीजें नहीं है। मैंने हमेशा कहा कि भाई अपने जो वॉलंटियर्स जिनके, मैं स्क्रीनिंग कमेटी में था और मैंने तमाम जगह, और मैंने इस बात का विशेष ध्यान रखा कि क्योंकि मुझे लगा कि मुद्दे बहुत महत्वपूर्ण हैं।
अच्छा आप स्क्रीनिंग कमेटी में थे कि नहीं? जी जी,
मुद्दे बिजली, पानी, महिला सुरक्षा, अन्नाजी वाला जन लोकपाल, ये बहुत छोटी चीजें हैं।
तो जो लोग जो 70 विधायक के लिए उम्मीदवार खड़े किए गए थे, उनमें से कितने लोगों को आपके सामने स्क्रीन किया गया था?
मैं लगभग 70 के 70 लोगों में शामिल था और
जी, और उनमें से कितने आपको लगे कि फिक्स है?
लगभग मैं बताऊं 7-8 नाम तो पहले दिन फिक्स थे जिस दिन ये प्रक्रिया शुरू हुई। उसके बाद भी लोगों से नॉमिनेशन मंगाए गए, उसके बाद भी उनका इंटरव्यू किया गया, उसके बाद भी रायशुमारी ली गई, उसके बाद भी उन फाइनल डिसीजन पीएसी को पहले दिन भी था और लास्ट वाले दिन भी था।
जी
अब कौन इस पे चुनाव लड़ेगा। जब पटपड़गंज से मनीष सिसोदिया अगर किसी शॉर्ट लिस्ट में जारी जाते हैं तो आप अंदाजा लगा लीजिए कौन लड़ेगा, वही लड़े। Vinod Kumar Binny अगर लक्ष्मी नगर से उसका नाम जाता तो कौन लड़ेगा, Vinod Kumar Binny लड़ेगा। अगर गोपाल राय जी वहां से जाते हैं, बाबरपुर से लड़ते हैं तो सबको पता था। साजिया इल्मी जी वहां लड़ेंगी तो सबको पता था। सोमनाथ भारती जी मालवीय नगर से लड़ेंगे, सबको पता था। अगर ये नाम थे, अगर इनमें एक भी नाम स्क्रीनिंग कमेटी के बाद हटा हो, अगर भाई ये नाम आए और इनमें से दो नाम हमने बाहर कर दिए थे, तीन लोग लड़ पड़े, तो मैं मान लूंगा क्योंकि जनता के सामने है।
जी
लेकिन उस दिल्ली की जनता को उन वॉलंटियर्स के साथ आपने धोखा किया जिन्होंने दिन रात लगा के इस पार्टी को खड़ा किया। आज उन वॉलंटियर्स से बात करने वाला कोई नहीं है। 27 तारीख का आंदोलन इस देश को बताएगा कि कितने लोग हमारे साथ खड़े हैं, इनकी पार्टी के अंदरूनी नीति और बाहर की नीतियों में फर्क समझ के।
जी। चलिए अब वापस जरा हम अपने उस पुराने मुद्दे पर आए, कांग्रेस के साथ साठगांठ की बात।
जी जी
क्या ये बात भारतीय जनता पार्टी जिस तरीके से उठा रही है ठीक उसी तरीके से आप नहीं उठा रहे हैं?
देखो, मैं आपको बता दूं, मैंने कल एक चैनल के माध्यम से भी कहा था कि सच्चाई तो कोई भी कहेगा तो वो 100 आदमी के मुंह से भी सेम निकलेगी, झूठ बोलेगा तो दो आदमी भी उसको अलग अलग बोलेंगे। Arvind Kejriwal ने 28 तारीख को 24 तारीख को एक स्टेटमेंट दिया, परसों जो स्टेटमेंट आया दोनों में फर्क आ गया, इसका मतलब झूठ बोल रहे हैं। योगेंद्र एक दिन पहले अरविंद जी स्टेटमेंट देते हैं, अगले दिन योगेंद्र यादव जी स्टेटमेंट देते हैं, दोनों में फर्क आ गया। अरविंद भाई ने स्टेटमेंट दिया कि दिल्ली में हमारा फैसला हो गया है, हमारी मीटिंग हो गई है कि दिल्ली में कोई भी आदमी दिल्ली का विधायक चुनाव नहीं लड़ेगा।
जी।
अगले दिन योगेंद्र यादव जी प्रेस कॉन्फ्रेंस कहते हैं और कहते हैं कि भाई हमारा तो कोई मीटिंग ही नहीं हुई है, हमारा इस तरह का कोई निर्णय नहीं हुआ है, तो मुझे तो लगता नहीं। तो दोनों आदमी या तो योगेंद्र भाई झूठ बोल रहे हैं या मनीष जी अरविंद जी झूठ बोल रहे हैं, तो झूठ तो कोई भी बोलेगा। सच्चाई ये है कि अगर हमें यहाँ से कहीं भी जाना है, मान लो आपको ग्रेटर नोएडा जाना है, तो सब बता देंगे ये रास्ता है, यहाँ चले जाइए, चाहे इनसे पूछिए, चाहे इनसे पूछिए, चाहे उनसे पूछिए।
जी
और अगर किसी को झूठ बोलना तो वो कहेगा गाजियाबाद से जाइए, उधर से जाइए। तो सच्ची तो किसी के मुंह से सुनेंगे, सच्चाई सामने आएगी।
चलिए, अच्छा बिन्नी साहब एक बात बताइए, जो कांग्रेस के साथ साठगांठ वाली बात है इसको लेकर लगातार चर्चाएं आम हैं, और क्या आधार आपको लगता है संदीप दीक्षित से दोस्ती के अलावा जिसके आधार पर आप कह सकते हैं कि मौजूदा आप पार्टी की सरकार जो कि दिल्ली में शासन चला रही है वो दरअसल कांग्रेस की बैसाखियों पर ही नहीं चल रही बल्कि कांग्रेस के दिशा निर्देश पर चल रही है?
मैं एक उद्योगपति का नाम सर मेरे दिमाग से स्लिप हो रहा है, मुंजाल क्या नाम है उनका, आपको जानकारी होगी, हीरो ग्रुप के मुंजाल।
जी, हीरो ग्रुप के हैं जी।
उन्होंने इस पार्टी को काफी अच्छा डोनेशन भी दिया और ये भी कहा कि भाई पार्टी जीतने के बाद आप मेरे साथ डिनर करेंगे। और उसकी जो जानकारी मुझे कहीं कहीं से मिलती है, बहुत सारे लोग तो अब भारतीय जनता पार्टी के बड़े लोग आदमी का नाम भी लेते हैं कि भाई उनके माध्यम से जानकारी मिली, लेकिन उसके अलावा और लोगों से भी जानकारी मिलती है कि अरविंद जी वहां गए थे, मीटिंग हुई, उसमें कांग्रेस के कुछ लोग भी मौजूद थे।
अच्छा, ये मीटिंग कहां हुई थी? क्योंकि इसी के बारे में नितिन गडकरी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कहा लेकिन उसका जवाब नहीं दिया।
किसी फाइव स्टार होटल में हुआ है सर वो।
जी।
और इसके अलावा भी ये बिल्कुल स्पष्ट बताता है कि कोई पार्टी जो आपके, जिसको आपने गालियां दी हो, जिसने आपको सब कुछ कहा हो, उसके बावजूद आपको बिना अनकंडीशनल वो सपोर्ट दे रही है और आपको स्पीकर के मद पे भी दे रही है।
नहीं तो ये मीटिंग किसके किसके बीच हुई, इसके बारे में कोई जानकारी है आपके पास?
नहीं, मुझे बिल्कुल स्पष्ट है ये, मैं और लोगों की कुछ कही हुई बातें जो मुझे तक पहुंची, मैं इस पर बिल्कुल, मेरे पास कोई परिणाम इसका कोई ऐसा पुख्ता सबूत भी नहीं है जो मैं आपके सामने रख पाऊं, लेकिन मैं और लोगों की कही हुई बात आपके मंच के माध्यम से आगे पहुंचा रहा हूं।
Arvind Kejriwal के साथ कांग्रेस का कौन सा नेता मिला? जी जी। एक और बात है जो कि सुर्खियों में है, हालांकि अपुष्ट है लेकिन उसकी पुष्टि आप ही बेहतर कर सकते हैं।
बताइए।
बताया गया कि आप कुछ खुलासा करने वाले हैं आप पार्टी के किसी वरिष्ठ नेता या कार्यकर्ता के बारे में। क्या खुलासा करने वाले हैं? क्या ये एक श्रृंखला है जिसके आधार पर एक के बाद एक आप पार्टी के नेताओं का पर्दाफाश करते रहेंगे?
देखो, मेरा व्यक्ति के विशेष के खिलाफ खुलासा करना कोई उद्देश्य नहीं है, लेकिन अगर पार्टी मुद्दों से भटकेगी, सत्ता भोग की तरफ जाएगी, तो फिर हो सकता है व्यक्तिगत भी कुछ रहे, क्योंकि अभी तक तो मेरा उद्देश्य ये था नहीं मैं किसी पे व्यक्तिगत लांछन लगाऊं, क्योंकि मैंने नहीं, अभी मैं कोई ऐसा नहीं लगा रहा हूं, कोई ऐसा नहीं है, आने वाला समय बताएगा कुछ होगा तो।
जी, तो ये लेकिन लगा रहे हैं क्या आप किसी के ऊपर कोई खुलासा करेंगे क्या आप?
लेकिन
नहीं तो जरा उसका खुलासा यहीं पे कर दीजिए ना, कर्टन रेजर यहां दे दीजिए।
नहीं, थोड़ा सा रुक जाइए आप, क्योंकि कोई भी किसी व्यक्तिगत किसी पर आरोप लगाने से पहले अगर आपके पास कुछ नहीं होगा, आप फिर मुझे सबूत मांगेंगे तो मैं कहाँ से दूंगा।
जी नहीं, बिल्कुल, वो तो मैं मांगूंगा ही, लेकिन ये व्यक्ति कौन है, नाम बता सकते हैं?
हाँ, तो थोड़ा रुक जाइए, इंतजार कर लीजिए। नहीं, नाम भी नहीं बताऊंगा मैं अभी आपको, और अच्छा रहेगा कि हम दोबारा उस मुद्दे को लेकर बैठेंगे तो आपको भी जानकारी मिलेगी, देश के लोगों की भी जानकारी बढ़ेगी।
मल्लिका साराभाई हाल फिलहाल उन्होंने आपकी पार्टी यानी कि आम आदमी पार्टी से अपना नाता जोड़ा और नाता जोड़ने के साथ ही कुमार विश्वास पर उन्होंने मोर्चा खोल दिया कि नरेंद्र मोदी के साथ किस तरीके से उनके दरअसल कविता पाठ में उन्होंने उनका कितना अभिनंदन किया। क्या आप मल्लिका साराभाई के साथ खड़े हैं या कुमार विश्वास के साथ खड़े हैं?
देखो, मैं बताऊं, कुमार विश्वास को अगर आप पार्टी एक पॉलिटिशियन के नाम नाते वो अगर कोई स्टेटमेंट देता है तो उसे किसी से जोड़ना ठीक है, लेकिन वो उसका जो अपना क्षेत्र है, वो एक कवि रहे हैं और हमेशा व्यंग पढ़ना और कविताएं पढ़ना उनका रहा है, तो उसमें किसी कविता के माध्यम से उसने किसी की तारीफ की है या किसी चुटकुला सुनाया, तो उसका आदमी की अपना एक
तो यानी कि यहां पर आप कुमार विश्वास के साथ खड़े हैं और पार्टी के साथ खड़े हैं।
नहीं, मैं दोनों चीजों मैंने कहा, अगर वो पार्टी के मंच पे कोई स्टेटमेंट देता है और वो मंच पे खड़े होकर मोदी जी की तारीफ करता है तो वो गलत है।
जी
और उसका बिजनेस है, धंधा है, उसमें अपना काम कर रहा है, वो कविताएं पढ़ रहा है, उसके लिए पैसे ले रहा है, तो उसमें मुझे लगता है वो अपना व्यक्तिगत उसका है।
जी, अच्छा, चलिए अब जरा कुछ जो आपकी पार्टी के नामचीन चेहरे हैं उनके बारे में बात कर लें। मनीष सिसोदिया के बारे में आपका क्या राय है, क्या विचार है उनके बारे में?
मनीष सिसोदिया एक अच्छे इंसान है और काफी दिन से उन्होंने काम किया है, दिल्ली के मंत्री हैं।
ईमानदार हैं,
हाँ, ईमानदार तो है, ये भी तो इस पार्टी में नहीं होते।
आपको भरोसा है उन पर?
हाँ बिल्कुल, पूरा भरोसा है मुझे।
Arvind Kejriwal पर जितना भरोसा है उससे ज्यादा मनीष पर भरोसा है?
नहीं, Arvind Kejriwal अच्छे इंसान है, ईमानदार है, लेकिन वो आज कहीं ना कहीं मुद्दों से भटके हैं और सारी टीम, मैं तो कहूंगा पूरी टीम कहीं ना कहीं भटकी है।
जी,
या तो उन्होंने ऐसे वादे दिल्ली की जनता से कर दिए शायद वो पूरे होने संभव नहीं है, या फिर अगर वो होने संभव हैं और उनको नहीं करने हैं तो फिर कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ है।
तो अरविंद और मनीष को अगर एक तराजू में तौलना हो तो किसे ऊपर और किसे नीचे रखेंगे आप?
मेरे ख्याल से तराजू में तोलने वाले नहीं, अरविंद जी अपनी जगह उनका अपना व्यक्तित्व है, मनीष जी अपना उनका अपना व्यक्तित्व है।
भरोसा किस पर ज्यादा करेंगे, अरविंद पर या मनीष पर?
सब पे ही भरोसे, अगर देखो मुद्दे ठीक है तो सब पे भरोसा है, मुद्दे गलत हो जाएंगे तो फिर किसी पे भरोसा नहीं है।
प्रशांत भूषण के बारे में आपकी क्या राय है?
प्रशांत भूषण अच्छे इंसान है, अच्छे वकील हैं, उनके काफी अच्छा बैकग्राउंड रहा है।
नहीं, सब तो अच्छे हैं, वही तो दिक्कत है बिन्नी साहब, सब लोग अच्छे हैं तो फिर पार्टी कैसे खराब हो रही है?
मुद्दे खराब हो गए, मुद्दे से मैंने कहा कि मुद्दे अगर भटक जाएंगे तो पार्टी खराब हो जाएगी।
जी,
हम किसी से कोई किसी की शक्ल देख के, किसी का कोई पिछला बैकग्राउंड देख के, ऐसे थोड़ी कि हमने किसी से भाई ये इसकी पर्सनैलिटी बहुत अच्छी है, ये बहुत प्रभावशाली आदमी है, इससे हम बात करते हैं, ऐसा नहीं।
दिल्ली के जो मुद्दे, बिजली, पानी, महिला सुरक्षा, अन्नाजी वाला जनलोकपाल, उसकी वजह से पार्टी खड़ी हुई। ये किसी का ऐसा नहीं कि भाई ये बहुत स्मार्ट है, इसके साथ चलते हैं, ये थोड़ा देखने में मजबूत है, थोड़ा ईर्ष्या करते हैं, ऐसा कोई बहाना
जी। किरण बेदी जी के बारे में आपकी क्या राय?
नहीं। अच्छी बहुत अच्छी अफसर रही है दिल्ली पुलिस।
लेकिन उन्होंने तो एक तरह से आप पार्टी की बहुत ही बैंड बजाने की कोशिश की है, जिस तरीके से उन्होंने बातें सामने रखी हैं, आपको अच्छा लगता है?
वो तो नहीं, पार्टी देखो, मैं फिर कहूंगा कि उनकी अपने व्यक्तिगत राय हो सकती है, उनकी अलग विचारधारा हो सकती है अपनी, वो हो सकता है जिस पार्टी से विचारधारा उनकी सहमत, हर आदमी का आपकी अपनी सहमति है, मेरी अपनी सहमति है, उनकी अलग सहमति है, मेरी सहमति है, मैं आम आदमी पार्टी में हूँ।
जिन बातों पर उन्होंने आम आदमी पार्टी की निंदा की है, आपको लगता है किरण बेदी जी सच बोल रही हैं?
नहीं, मुझे आप एक बार याद दिला दीजिए कौन कौन सी बातों पर कहा।
उन्होंने कहा कि आम